Welcome to class of achievers आज exercise 14.3 का question number 4 जो आइसको करेंगे इसमें देशी हमें divide करना है तो पहले इस term को हम numerator में लेंगे तो ये आजाएगी 5 bracket 2x plus 1 into 3x plus 5 और divide में हमारा जाएगा 2x plus 1 अब 2x plus 1 से 2x plus 1 divide हो जाएगा और हमारा final answer जो बचेगा वो बचेगा 5 into 3x plus 5 ये first part का अंसर है वैसे second part में करेंगे फिर से ये हमारा numerator 26xy x plus 5 और y minus 4 और denominator में आजाएगा 13x into y minus 4 y minus 4 से y minus 4 divide हो जाएगा 13 के table में 26 2 times ये divide हो जाएगा x से x divide हो जाएगा और हमारा जो बचेगा answer वो बचेगा y x plus 5 ये हमारा final answer बचेगा इसमें तो third part में भी देखिए numerator हमारा ये और denominator ही आजाएगा अब इसमें से q plus r से q plus r divide हो जाएगा r plus p से r plus p 52 के table में 104 2 times आता है और p q से p q divide हो जाएगा तो हमारा answer जो बचेगा वो बचेगा 1 upon 2 multiply by देखिए denominator में तो सारा eliminate हो गया बचा है सिर्फ numerator में p plus q तो ये हमारा answer आजाएगा finalist का अब देखिए fourth part में ये हमारा numerator और denominator हो जाएगा हमारा 5 bracket y plus 4 5 वन जा 5 5 4 जा 20 y plus 4 से y plus 4 डिवाइड हो जाएगा तो हमारा answer बचेगा 4 bracket y raise to power 2 plus 5y plus 3 तो देखिए final part में भी हमारा numerator ये हमारा numerator हो जाएगा denominator हमारा ये तो देखिए x से x डिवाइड हो जाएगा x plus 1 से x plus 1 तो हमारा जो final answer बचेगा वो x plus 2 इन्टो x plus 3 तो इस तरह से हमारा जो है exercise 14.3 का 4th question जो complete हो गया अगर आपका अभी भी doubt होगा तो एक दो बार वीडियो को देखना ये comment box में बूच लिजेगा जिस और question में doubt होगा तो comment box में लिख दीजाएगा मुझ पर वीडियो बना दूँगा बाकि वरीद इफने के लिए आपका बहुत बुद देने वाद बाई